नमस्कार किसान साथियों, मैं Maninder Singh farmers welfare hub के चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम पहुंचे हैं बरोखा जिला सिरसा के गांव में। तो यहाँ पे हम रमेश कुमार जी से पहले भी मिले थे वर्मी कंपोस्ट की यूनिट के रिगार्डिंग। तो आज हम इन्होंने नेपियर ग्रास की भी जो खेती है इन्होंने शुरू की हुई है, तो इसके बारे में भी ज़्यादा जानकारी इनसे लेते हैं। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है जी हमारे चैनल पे।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप दोबारा आपकी जो दूसरी जो विजिट है वो भी एक अच्छे मॉडल को लेके हो रही है कि ये जो सुपर नेपियर की मैं बात करूं तो ये पशुओं किसानों को मेन प्रॉब्लम क्या आती है कि उसको अपने पशुओं के लिए हरे चारे के रूप में बार बार उसको बिजाई बुआई करनी पड़ती है, कभी ज्वार, कभी मकई, कभी रिजका, कभी बरसीम।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
और ज्वार की बात करें जिसमें कीड़ा वगैरह की प्रॉब्लम आती है या उसमें यूरिया डीएपी की मात्रा ज़्यादा डालनी पड़ती है। तो ये थाईलैंड की जो वैरायटी है सुपर नेपियर, ये एक बार लगाने के बाद करीब करीब छः सात साल तक लगातार पशुओं को गर्मी और सर्दी इसमें हरा चारा उसको मिलता रहता है।
ठीक है ठीक है दोनों ठीक है जी
इसके अंदर जैसे मैंने एक साल पहले इसको स्टार्ट किया था तो इसके अंदर कोई यूरिया डीएपी की ज़रूरत नहीं है या इसमें कीड़ा नहीं लगता तो अपने को वो पेस्टिसाइड भी डालने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है जी ठीक है जी डालने की ज़रूरत नहीं।
प्रोटीन की मात्रा इसके अंदर ज़्यादा है, करीब 20 से 25 परसेंट तक है। तो दुधारू जो पशु है वो इसको अच्छी तरह तरीके से खाते हैं और उनका दूध भी बढ़ता है।
अच्छा हाँ जी
अब अपने एरिया के अंदर एक पहले एक बाजरा टाइप भी की समाई हुई थी जिसको पशु खाते भी नहीं है।
हाँ जी हाँ जी
अब इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये अच्छी तरह से ना सॉफ्ट है बिल्कुल, इसके पत्ते कहीं भी इसमें कंडे या ऐसा कुछ नहीं है, तो इसको पशु बड़े चाव से खाते हैं।
हाँ जी ठीक है जी अच्छे से खाते हैं।
हाँ, तो ये ज़मींदारों के लिए मैं बीज भी यहीं से प्रोवाइड करवा रहा हूँ और ज़मींदार जिन्होंने पिछले दो तीन महीने में लगाया है, अभी जैसे ज़मींदार लगा रहे हैं तो वो खुश हैं।
ठीक है जी हाँ जी तो ये मौसम कौन सा रहता है किसमें इसकी जो जड़ें हैं वो प्लांट करनी चाहिए, ये कैसा रहे?
तो ये फरवरी से लेके और अक्टूबर नवंबर तक इसकी अपन बिजाई कर सकते हैं।
ठीक है जी।
तो इसकी ना गन्ने की तरह जैसे स्टेम लगती है, बीज इसके ऊपर कोई सीटा वगैरह नहीं आता, तो इसकी दो बाई दो फीट की डिस्टेंस के ऊपर अपन लगा सकते हैं।
हाँ जी स्टेम लगता ठीक है जी।
जैसे मैं दिखाना चाहूँगा कैमरामैन से कि ये दो बाई दो फीट के ऊपर लगाई हुई है।
ठीक है ठीक है।
इसको आप कंटिन्यू छः सात साल तक इसको चराते रहेंगे, इसमें पानी देते रहेंगे, ये पीछे अपनी बढ़वार लेता रहेगा।
ठीक है जी लेता रहेगा। और इसके फुटाव की अब बात करें तो कितने टाइम बाद?
हाँ, फुटाव की अगर मैं बात करूं, जैसे आज अपन इसके प्लांटेशन की है कि एक इसमें लगाएंगे तो उसके अंदर ये साठ से सत्तर के करीब इसमें कल्ले निकलते हैं, जो अपन कटाई लेते रहेंगे ये पीछे अपनी बढ़वार लेता रहेगा।
हाँ जी हाँ जी ठीक है जी लेता रहेगा।
यानी किसानों के लिए एक अच्छी चीज़ है जो अपने हरे चारे की जो प्रॉब्लम है कि जैसे अप्रैल और मई, मार्च अप्रैल मई में पशुओं के लिए हरा चारा नहीं होता, जैसे अभी अक्टूबर नवंबर है तो उसमें हरा चारा नहीं होता।
नहीं होता। हाँ जी हाँ जी नहीं होता।
तो ये अपना फसल लगाने के बाद में उनको बारह महीने गर्मी सर्दी हरा चारा मिल हाँ मिलता रहता है।
लगातार मिलता रहता। और इसमें अगर बीमारियों की बात करें तो जैसे हरे चारे में जैसे चरी है जिसको बोल देते हैं, तो उसमें काफ़ी दिक्कत आती है बीमारियों की, तो इसमें कुछ ऐसा बदलाव?
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल दिक इसमें इसमें कोई बीमारी किसी तरह की नहीं आती।
यूरिया डीपी मैंने एक साल से नहीं डाला, ग्रोथ आपके सामने अच्छी बढ़ी हुई है, इसमें कीड़ा वगैरह नहीं लगता, तो इसमें कोई भी केमिकल और फर्टिलाइज़र आप यूज़ नहीं करनी, ज़रूरत नहीं है।
ठीक है जी। ठीक है जी। हाँ जी। ठीक है जी।
अगर वो चीज़ें नहीं होंगी तो अपने पशु इसको खाएंगे तो उनका दूध नेचुरली बढ़ेगा और वो स्वस्थ होंगे।
बढ़ेगा। हाँ जी हाँ जी।
आजकल बीमारियां तो केमिकल की वजह से ही आ रही हैं कि आज बरसीम रिजका दूसरे चारे के अंदर कितना आप यूरिया और डीपी उसमें यूज़ करना होता है, तो इसके अंदर वो चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है।
केमिकल की वजह से। हाँ जी हाँ जी। ज़रूरत नहीं।
और बहुत सॉफ्ट रहता है, इसकी सात आठ फुट तक की हाइट जाए तब तक इसको आप पशुओं को डाल सकते हैं।
ठीक है जी। डाल सकते हैं।
हाँ
और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक रहेगा पशुओं के लिए भी और उनका जैसे दूध अपन लेते हैं वो भी ऑर्गेनिक रहेगा, स्वस्थ रहेंगे।
हाँ बिल्कुल ऑर्गेनिक है ये, वो भी ऑर्गेनिक रहेगा, अपने बच्चे स्वस्थ रहेंगे।
तो ये काफ़ी हाँ जी।
हाँ तो ये बीमारी रहित भी है और कोई भी किसान भाई इसका अगर बीज भी लेना चाहे तो वो हम यहीं से प्रोवाइड करवाते हैं, जिसमें अगर कना एक कनाल का बीज है वो तीन हज़ार रुपये का है, वो आधा एकड़ का या एकड़ का लेता है तो उसमें फिर वो डिस्काउंट भी रहता है, क्योंकि इसकी सीड मिलता नहीं है इसका कहीं भी।
ठीक है। तीन हज़ार डिस्काउंट भी रहा। ठीक है ठीक है।
हाँ
तो काफ़ी हरियाणा में रेयर ही है ये कल।
रेयर क्या पूरे इंडिया में बहुत कम है ना ये चीज़ें।
ठीक है जी।
हाँ तो अच्छी चीज़ है, इसलिए मैं किसानों को दे रहा हूँ।
अच्छी चीज़ है। हाँ तो किसानों को भी ये, ये इसको आगे बढ़ाना चाहिए, इसको लगाना चाहिए।
और दूसरी बात मैं बताऊं, जैसे मैंने बिज़नेस के लिए इसको एक एकड़ में लगाया था, अगर इसकी सिर्फ हरे चारे की कटाई की अगर आप बात करें तो साल के अंदर छः से सात कटाई इसकी लेके अगर इसको आप काट के मंडी में या टाल पे कहीं भी बेचें तो भी आठ नौ लाख रुपए प्रति एकड़ की इनकम ले सकता है किसान।
ठीक है जी। बेचे इनकम ले सकता है।
हाँ अपने पशुओं के लिए तो है ही, बिजनेस के रूप में करे तो भी इसमें अच्छी इनकम ले सकता है।
हाँ जी।
जो आज कणक नरमा धान वहाँ से ज़मींदार इतना नहीं ले पाता, तो ये इसमें खर्चे तो लगने नहीं, एक बार का बीज का खर्चा है, उसके बाद सिर्फ पानी लगाओ, इसकी कटाई करो और मंडी में अगर बेच के भी आए तो भी अच्छी इनकम दे रही है।
हाँ जी हाँ जी। नहीं पाता। और इसी हाँ जी। हाँ जी। तो इससे किसान साथी क्या अपने जो धान और जो गेहूं का चक्कर है उससे भी निकल सकते हैं और इसको एज ए इनकम सोर्स भी जनरेट कर सकते हैं।
हम्म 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 हाँ हाँ एज ए इनकम सोर्स इसको कर सकते हैं, मैंने किया है ना।
हाँ जी हाँ ये एग्जांपल अपने सामने ही है।
हाँ हाँ तो ये कम से कम पंद्रह लाख के करीब मेरा एकड़ निकल रहा है अभी।
ठीक है जी। तो काफ़ी बिल्कुल नहीं देगी।
आप बताओ कौन सी फसल है जो मेरे को पंद्रह लाख रुपए देगी? हाँ
और किसी जो किसान साथी कम ज़मीन है तो उसमें अच्छा इनकम सोर्स जनरेट कर सकते हैं। और अगर किसी को बीज की ज़रूरत है तो इनका नंबर हम स्क्रीन पे फ्लैश कर देंगे, आप डायरेक्ट भी कॉल करके इनसे बीज ले सकते हैं और इसको एज ए बिजनेस मॉडल में आप अपना सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हम्म हम्म।
एक जो बड़े जो आ गया है इसका कैसे बीज के लिए तैयार किया है?
इस हाँ इसकी अगर बड़वार की मैं बात करूँ ना तो ये करीब करीब पंद्रह से अठारह फीट तक हाइट लेता है।
हाँ जी। ठीक है जी।
जैसे वो उस साइड में ज़्यादा हाइट वाला है, वो उसको अपन सीड तैयार किया हुआ है, बीज के लिए रखा हुआ है।
हम्म, ठीक है जी।
पशुओं के लिए क्या है कि इसकी सात आठ फुट की हाइट तक बार बार कटाई करके आप पशुओं को डाल सकते हैं।
डाल सकते हैं।
इसकी ज़्यादा अगर हाइट आप करवाएंगे, इसको पकाएंगे, फिर ये सीड भी आप किसानों को आगे दे सकते हैं।
हाँ जी। दे सकते हैं।
हम्म,
तो ये काफ़ी मीन्स अच्छा अहम मॉडल है।
बिल्कुल
तो सभी किसान साथियों से अपील है, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा किसानों से शेयर करें और ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी मिल सके। और farmers welfare hub के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस जानकारी के लिए।
ठीक है।